तो आज की इस वीडियो में हम लोग gordon allport trait theory को डिस्कस करेंगे। पिछली वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि साइको एनालिटिकल थ्योरी के बारे में, जिसमें हम लोगों ने तीन स्टेजेस, तीन जो फ्रेड, सिगमंड फ्रेड के द्वारा बताई गई थी, id, ego and super ego, उसको डिस्कस किया था। आज की इस वीडियो में हम लोग gordon allport के बारे में डिस्कस करेंगे, उनके trait theory के बारे में डिस्कस करेंगे। तो इन्होंने बेसिकली तीन टाइप के ट्रेट को बताया था। सो पहले इनके बारे में जानते हैं ये कौन थे। ये एक साइकोलॉजिस्ट थे and he was among the first to come up with a personality trait theory. He was not the first but among the first. Okay, so Allport view trait as a building block of personality. तो allport ऐसा मानते थे कि जो हमारी personality है वो हमारे जो ट्रेट है उसी का एक रूप है। जैसे आपके ट्रेट मतलब क्या होता है, ट्रेट्स मतलब होता है आपके गुण, आपकी क्वालिटीज़। सो आपकी जो क्वालिटीज़ है वही आपके personality को बिल्ड करती है, डेवलप करती है। So according to him there are three classes of trait. तो इन्होंने जो ट्रेट्स होते हैं, जो भी किसी क्वालिटीज़ होते हैं, उनको तीन भागों में, तीन स्टेजेस, तीन, हाँ, तीन भागों में बांट दिया था, not stages. Okay, so first क्या है, cardinal traits, central traits and secondary traits. So एक एक करके हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सो Cardinal Traits क्या होता है? Cardinal traits are the traits around which a person organises his whole life. मतलब एक जो इंसान है वो Cardinal Traits वो ट्रेट्स होते हैं जिसकी वजह से वो इंसान जाना जाता है। ओके, जैसे Mahatma Gandhi as a charismatic leader के रूप में जाने जाते हैं, वो अहिंसा के प्रिय थे, तो अहिंसा का नाम सुनकर महात्मा गांधी का छवि आ जाती है मन में। तो वैसे Cardinal Traits क्या होते हैं, वो ट्रेट्स जिसके आजू बाजू एक इन, एक इंसान अपनी पूरी ज़िंदगी ऑर्गेनाइज करता है। ओके, वो हमेशा कहते थे कि अ, अ, हिंसा मत करो, अहिंसा अ, के रास्ते पर चलो। Okay, then uh, these traits play such an important role in a person life, person's life that they often become synonymous with the names of the person. जैसे इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एक इंसान ग्रीडी हो सकता है। कई बार हम लोग ये कहानी सुनते हैं ना, लालची राजा, ऐसा kind of thing, and kindness, kindness ये भी कभी-कभी कहानी सुनते हैं कि वो लाइक अगर आप कभी हिस्ट्री पढ़ोगे तो कोई कोई राजा के बारे में बहुत दयालु बताया जाएगा, तो ये उसके एक दो दान की वजह से उसे दयालु नहीं बताया जाता, उसने बहुत सारे ऐसी चीज़ें चीज़ें की होगी, इसीलिए उसको अल्टीमेटली काइंडनेस, काइंड राजा का उपाधि दिया जाता है। एंड नार्सिसिज्म, इसको, uh, इसका बेस्ट एग्जांपल कौन है, हिटलर। एडोल्फ हिटलर को नार्सिसिज्म का एक बेस्ट एग्जांपल हम लोग कह सकते हैं। ओके, सो Cardinal Trait समझ में आ गया क्या कौन से ट्रेट्स होते हैं जिसके आजू बाजू या जिसके अराउंड एक इन, एक इंसान अपनी पूरी की पूरी ज़िंदगी ऑर्गेनाइज करता है, उसी रास्ते पर चलता है और उसी के वजह से वो इंसान को जाना भी जाता है। ओके, So that are cardinal traits. Central traits क्या होते हैं? Traits representing major characteristic of a person are referred as a central traits. Example of central traits, shy, कोई इंसान बहुत शर्माता हो, कोई इंसान जो है बहुत एंजियस हो जाता हो, घबरा जाता हो किसी सिचुएशन में, एंड इंटेलिजेंट, कोई uh, आपके जो क्लास का टॉपर होगा या और भी कोई होगा, उसे वो हमेशा अच्छा परफॉर्म करता है, इसीलिए उसे लाइक इंटेलिजेंट कहते हैं कोई कोई। ओके, सो डिसऑनेस्ट, कोई हमेशा जैसे पॉलिटिकल पॉलिटिकल पार्टीज लोग हमेशा झूठ बोलती है, सिर्फ झूठ। तो Central traits बेसिकली क्या होते हैं? ट्रेट्स ये उन ट्रेट्स को रिप्रेजेंट करते हैं जो एक इंसान के मेन व्यक्तित्व को बताती है। ओके, ये एट द लेटर स्टेज, इसमें और इसमें डिफरेंस क्या है, इस रास्ते पर आप चलते हो यहाँ बनने के लिए। ओके, आप काइंड तब बनते हो जब आप दूसरों की मदद करते हो, आप सोशली uh, सो, uh, जो भी कोई मुद्दा उठा के आपके पास अगर मदद मांगने के लिए आता है तो आप उसकी मदद करते हो, आप लोगों को दान वगैरह भी देते हो, आपको जो आप कर सकते हो आप वो करते हो जिससे दूसरे को खुशी मिले, दूसरे का प्रॉब्लम सॉल्व हो, तब आप बनते हो काइंड। ओके, सो तो आ, तो ये ये एक अल्टीमेट गोल है जो एट द लेटर स्टेज आपके साथ जुड़ता है। एट द बिगनिंग आपको कोई नहीं कहेगा कि आप बहुत काइंड हो, आप जब मर जाओगे तब बताएगा कि अच्छा ये इंसान बहुत अच्छा था। ओके, तो और लेकिन Central Traits क्या होते हैं, जिस जो उन उस इंसान का मेजर कैरेक्टरिस्टिक होता है, तो Central Traits जो होते हैं वही बिल्ड करते हैं ultimate cardinal traits. Okay, so central trait and cardinal traits में डिफरेंस समझ में आ रहा होगा आई होप। सो इसका एग्जांपल क्या है? Shy, anxious, intelligent, dishonest. Okay, then क्या आता है? Secondary traits. Secondary traits क्या होता है? Secondary traits refer to the general behaviour patterns that only appear under certain circumstances. तो ये कौन से ट्रेट्स uh, होते हैं? जैसे uh, आपको अगर क्लास के आप uh, अकेले में इंटरव्यू ठीक दे देते हो, ओके, लेकिन अगर आपको लाइक पब्लिक स्पीकिंग के लिए कहा जाए या आप अपने दोस्तों से अच्छे से बात कर ले रहे हो, लेकिन जब आपको क्लास में सबके बीच खड़ा रहकर कुछ प्रेजेंट करने के लिए बोला जाए तो आप घबरा जाते हो, आपकी सांसें तेज़ हो जाती है, जिसकी वजह से आप वर्ड रिपीट करते रहते हो और कभी-कभी भूल भी जाते हो। तो ये Secondary Traits है, है ये सब आपके Secondary Traits हैं। ये कब आती है? ये जनरल बिहेवियर होते हैं जो एक सर्टेन सर्कमस्टांसेस में ही आ, देखने को मिलते हैं। ऐसा नहीं है कि आप हमेशा आ, बात करने से घबराते हो, नहीं, लेकिन जब आपको बहुत सारे लोगों के बीच खड़ा कर दिया जाता है तो आप हो सकता है घबराने लगो। तो ये सब ट्रेट किसकी ओर इशारा करते हैं? Secondary Traits की ओर। ओके, सो तीन टाइप के ट्रेट्स होते हैं। Cardinal traits at the later stage of the life ये डेवलप होते हैं। Central Traits इस Cardinal Traits को कंट्रीब्यूट करते हैं। Central Trait उसका मेजर कैरेक्टरिस्टिक होता है उस पर्सन का। ओके, And secondary traits, secondary traits क्या होते हैं? ये रेफर करते हैं उन जनरल बिहेवियर पैटर्न्स को जो ओनली अंडर सर्टन सर्कमस्टांसेस में आते हैं। ओके, सो ये तीन टाइप के ट्रेट्स uh, होते हैं जो gordon allport ने बताया था। तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, और ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर या production and operation management, marketing से रिलेटेड आपको अगर कोई वीडियो देखनी हो तो आप एक बार playlist सेक्शन विजिट कर सकते हो, और जिस भी टॉपिक पे आपको डाउट हो आप वो वीडियो देख सकते हो। तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए एंड चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.